प्रदेश के जाने माने सुप्रसिद्ध साहित्यकार डॉक्टर पीयूष गुलेरी के चतुर्थ वार्षिक स्मरण के उपलक्ष्य पर कार्यक्रम पुस्तक विमोचन व कविता पाठ का आयोजन धर्मशाला अस्पताल के सभागार में किया गया। कार्यक्रम में भाषा एवं संस्कृति विभाग के सचिव राकेश कंवर ने बतौर मुख्य अतिथि शिरकत की। साथ ही स्मरण कार्यक्रम की अध्यक्षता पूर्व आई ए एस अधिकारी आर सी शर्मा ने की। उन्हें सच्ची श्रद्धांजलि देने के लिए उनके लिखे गए साहित्य में से तीन पुस्तकों का भी विमोचन किया गया, जिसमें झूमती यादें, अभी समा बाकी है और पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी साहित्य के विविध पक्ष का अनावरण किया गया। उनकी ओर से विभिन्न साहित्य लिखा गया है जो कि अभी तक प्रकाशित नहीं हुआ है। उनके स्वर्गवास के बाद अब तक छह पुस्तकों का अनावरण उनके परिवार व बेटियों की ओर से करवाया जा चुका है।
पीयूष जी खुद हमसे संबोधित हो रहे हैं। ये बहुत ही एक फख्र की बात भी है परिवार के सदस्यों के लिए। घर में हर इंसान इस दुनिया में कर्जदार बनकर आता है और पिछला कर्ज पचास किताबों का की सामग्री उनके पास है। ये बहुत ही बड़ी धरोहर है। उस भट्टी का सेंक कलम ही जानती। जो सदियों लिखते हैं उन्हें समय की कोई सीमा बांध नहीं सकती। तो क्योंकि राजेश गुलेरी जी ने ये आयोजन किया है और वो एक बहुत बड़ा पुण्य कमा रहे हैं, एक प्रकाश पैदा किया है, ये बहुत ही फख्र की बात है। इसलिए मैं एक रचना बाप की रचना पढ़ना चाहता हूँ, गौर फरमाएं। अपनी ठोकरों को कभी बाप की हथेली पर गिनना, अपनी ठोकरों को कभी बाप की हथेली पर गिनना, गर्म तूफानों से पूछना जिनके बीच उसने अपने वजूद को ढोया। उस माटी ने क्यों रौंदा सदा बाप को, बार बार नाम की हर सांस हर सांस वह सांसें रोक कर मेहनत करता रहा ताकि सांसों का हिसाब कम न पड़े। बाप के चेहरे पर गिरी, कभी कायदे से गिनना, बाप के चेहरे पर गिरी झुर्रियों में कितने आसमानों से तारे तोड़कर तुम्हारे लिए अपनी आहों को सहलाता मिलेगा। कभी अपने जूतों से ही पूछ लेना, कभी अपने जूतों से ही आप को चलाने के लिए। अलविदा, अलविदा सिर्फ शब्द नहीं, अलविदा।
जब शब्द नहीं, जब शब्द नहीं, कहावत नहीं, उच्चारण नहीं, बाप अपनी हथेली के दूध से समझा रहा है। तो मेरी ये कविता पीयूष जी को समर्पित है। और गंगा जो पीयूष जी ने बहाई है, आज हमें भी एक डुबकी लेने का अवसर मिल रहा है। धन्यवाद।
देखिए, स्वर्गीय डॉक्टर पीयूष गुलेरी जो हमारे पिताजी थे और उनके महाप्रयाण को आज चार वर्ष होने को आए, तो चतुर्वार्षिक श्राद्ध के अवसर पर एक साहित्यिक श्रद्धांजलि के रूप में एक छोटा सा पारिवारिक कार्यक्रम का आयोजन किया गया है परिवार की तरफ से, जिसमें उनकी जो नवी नव प्रकाशित तीन पुस्तकें हैं, अभी समा बाकी है, गुलेरी साहित्य के विविध पक्ष और झूमती याद जो एक बहुत पुराना उपन्यास उनका था, तो उनको प्रकाशित करने का जो मेरी बहनों ने कार्य किया था, उनका विमोचन और लोकार्पण आज किया गया।
झूमती याद।
इस अवसर पर विशेष रूप से सचिव कृषि भाषा संस्कृति विभाग डॉक्टर राकेश कंवर मुख्य अतिथि के रूप में आए और श्री केसी शर्मा पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त Himachal Pradesh अध्यक्षता इस कार्यक्रम की कर रहे हैं। उसके अतिरिक्त उपायुक्त महोदय और जो एस पी कांगड़ा हैं और उनके अतिरिक्त जो प्रसिद्ध साहित्यकार जो स्वर्गीय पीयूष जी के साहित्यिक और व्यक्तिगत मित्र भी रहे, वो तीस के करीब लोग इसमें, जिसमें doctor Om Awasthi, captain J M Pathania, Shri Anil Soni Divya Himachal से, श्री हेमंत कुमार जी, डॉक्टर सुशील कुमार फुल इत्यादि जो है, डॉक्टर ओम अवस्थी, ये सारे सम्मिलित रहे। परिवार के लिए की तरफ से हम सभी का हार्दिक धन्यवाद करते हैं कि उन्होंने इस पारिवारिक आयोजन में अपनी जो आने की सहमति दी और आकर इस साहित्यिक श्रद्धांजलि में सम्मिलित हुए।
उनका साहित्य सर बहुत प्रसिद्ध रहा है, चाहे पहाड़ी भाषा में हो चाहे हिंदी में, तो उसे आगे बढ़ाने के लिए और क्या प्रयास रहेंगे आपकी तरफ से भी?
देखिए, उनका अनवरत लिखना जारी रहा पूरे जीवन काल में। बहुत छोटी उम्र में सोलह सत्रह सोलह साल की उम्र से उन्होंने लिखना शुरू किया और तब से लेकर उस समय के न्यूज़पेपर वीर प्रताप और इसमें ये उपन्यास प्रकाशित भी होते रहे। और साहित्य की सभी विधाएं, चाहे वो कविता हो, चाहे लेख हो, कहानी हो, निबंध हो, हर उपन्यास हो, हर विधा में उनका निरंतर लेखन पहाड़ी और हिंदी दोनों भाषाओं में पूरी उम्र उनके जारी रहा। आ, मगर जितना लेखन उन्होंने किया उसके अनुरूप अपने जीवन काल में वो आ, उनको प्रकाशित कराने करा नहीं पाए, जिनका उन्हें भी अपने जीवन में मलाल रहा। एकदम से किसी गंभीर बीमारी से ग्रसित होने की वजह से हमने उन्हें खो दिया और उस समय पर वो प्रयासरत थे कि ये बाकी सभी पुस्तकों का प्रकाशन किया जाए। आ, मेरी दोनों छोटी बहनें गिरिजा गुलेरी डोगरा और डॉक्टर राधिका भारद्वाज साहित्य लेखन में प्रवृत्त हैं और उनके प्रयास से पिछले दो तीन साल में हम छः पुस्तकें उनकी प्रकाशित कर पाए हैं। तीन पुस्तकें हमने उनकी प्रथम वार्षिकी पर जो है उनका अनावरण कराया था और तीन पुस्तकें जो है वो आज कराई जा रही हैं। परिवार का प्रयास है कि जितना भी उनका जो अप्रकाशित साहित्य है उसे आने वाले समय में प्रकाशन कराकर लोगों को की सुविधा के लिए उपलब्ध कराया जा सके।
ठीक है सर, धन्यवाद जी।
धन्यवाद जी।
divyahimachaltv के लिए धर्मशाला से विनोद के साथ नरेंद्र कुमार की रिपोर्ट।